जय हिंद दोस्तों, आप सभी का अपना चैनल स्टडी अड्डा 1295 में आप सभी का स्वागत है। आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को पूरा देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। प्रश्न, कैबिनेट मिशन प्लान के अधीन बनी संविधान सभा में कितने सदस्य थे? आपका ऑप्शन है ए तीन सौ नवासी सदस्य, बी चार सौ ग्यारह सदस्य, सी दो सौ नवासी सदस्य, डी चार सौ सतासी सदस्य। आपका सही उत्तर है तीन सौ नवासी सदस्य। प्रश्न, संविधान के निर्माण में निम्न में से कौन सा दल शामिल नहीं था? आपका ऑप्शन है ए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बी मुस्लिम लीग, सी साम्यवादी दल, डी हिंदू महासभा। आपका सही उत्तर है हिंदू महासभा। प्रश्न, भारतीय संविधान है। आपका ऑप्शन है ए बहुत ही कठोर, बी लचीला, सी कठोर, डी अंशत कठोर और अंशत लचीला। आपका सही उत्तर है अंशत कठोर और अंशत लचीला। प्रश्न, हमारे देश का संवैधानिक नाम है। आपका ऑप्शन है ए भारत, बी भारत अर्थात इंडिया, सी हिंदुस्तान, डी आर्यावर्त। आपका सही उत्तर है भारत अर्थात इंडिया। प्रश्न, स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? आपका ऑप्शन है A Jawaharlal Nehru, B Vallabhbhai Patel, C Maulana Abul Kalam Azad, D B R Ambedkar. आपका सही उत्तर है बी आर अंबेडकर। प्रश्न, संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान को तैयार करने के लिए कितनी समितियों का गठन किया गया था? आपका ऑप्शन है ए तेरह, बी नौ, सी सेवनटीन, डी सात। आपका सही उत्तर है सत्रह। प्रश्न, भारत की संविधान सभा के अस्थायी सभापति थे। आपका ऑप्शन है A Sachchidanand, B Rajendra Prasad, C B R Ambedkar, D पम जवाहरलाल नेहरू। आपका सही उत्तर है सच्चिदानंद। प्रश्न, संविधान का मसौदा तैयार करने वाली समिति ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? आपका ऑप्शन है A J B Kripalani, B Rajendra Prasad, C Jawaharlal Nehru, D B R Ambedkar. आपका सही उत्तर है बी आर अंबेडकर। प्रश्न, संविधान प्रारूप समिति में अध्यक्ष को मिलाकर कितने सदस्य शामिल थे? आपका ऑप्शन है ए बारह, बी नौ, सी सात, डी छः। आपका सही उत्तर है सात।
प्रश्न 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था? आपका ऑप्शन है A Jawaharlal Nehru, B Rajendra Prasad, C B R Ambedkar, D K M Munshi. आपका सही उत्तर है राजेंद्र प्रसाद।